कोटा जिले के खातौली पुलिस में अवैध मादक पदार्थ व तस्करी के खिलाफ कार्रवाई करते हुए अवैध मादक पदार्थ गांजा 1.133 किलोग्राम गांजा जब्त कर एक मुलजिम को गिरफ्तार किया है। ग्रामीण पुलिस अधीक्षक कावेंद्र सिंह सागर ने बताया कि खातौली पुलिस द्वारा 8 जनवरी के दौरान गश्त व चेकिंग अभियुक्त फारूक पुत्र मांगू खां, जाति मुसलमान, उम्र सैतालीस वर्ष, निवासी खातौली को अवैध गांजा एक किलो 133 ग्राम के साथ पकड़ने में सफलता प्राप्त की है। कोटा ग्रामीण अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक अरुण माचिया व सौरभ तिवारी के निर्देश में इटावा उपाधीक्षक राजेश मलिक, थानाधिकारी राम स्वरूप राठौड़ के नेतृत्व में विशेष टीम का गठन किया गया। 8 जनवरी को साढ़े पाँच बजे पार्वती नदी पुलिया शयोपुर रोड खातौली द्वारा नाकाबंदी व चेकिंग के दौरान अभियुक्त फारूक पुत्र मांगू खान को गिरफ्तार किया गया है, जिसके कब्जे से एक किलो 133 ग्राम गांजा जब्त किया गया है। पराक्रम संख्या 11 बाय 2023 धारा 8 बाय 20 एनडीपीएस एक्ट में दर्ज किया गया है और मुलजिम से पूछताछ की जा रही है।